Hello guys, welcome to URS Learning channel. इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं rounding off number. So guys, हमने हमारे पिछले वीडियो में सीखा International place value. जिसने हमारा International place value का वीडियो नहीं देखा, हमने उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रख दी है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। सो गाइस, अब हम इस वीडियो में देखेंगे rounding off number. So what is rounding off number? To make calculation easy, we can round off numbers. Rounding makes a number simpler but keep its value close to what it was. So guys, numbers को कैलकुलेट करने में इजीली अपन जब बोलना चाह रहे हैं या फिर किसी भी नंबर को हम इजीली जब कुछ बताना चाहते हैं तो हम उस नंबर्स को क्या है राउंड ऑफ कर लेते हैं। और राउंड ऑफ क्या है, सिंपलर मेथड है, but it keeps value close to the what it was. मतलब ये वैल्यू क्या है, जो नंबर एक्चुअल नंबर है उसके क्या है सिंपलर नंबर के करीब रहते हैं। For example, when you want to make a guess about the number of people traveling in the bus, you say there are about 40 to 50 people in the bus, whereas when you count them they may be 46 or 47. अगर हम जब किसी नंबर्स में कितने पर्सन से बोलना चाह रहे हैं तो हम क्या बोलते हैं, 40 से 50 तक बच्चे हैं बोल के हम बोलते हैं। सो, जब हम एक्चुअली जब नंबर्स काउंट करते हैं, जब हम एक्चुअली बच्चे काउंट करते हैं कितने स्टूडेंट्स हैं, कितने चिल्ड्रंस हैं बोल के, तो हमें ये मालूम होता है कि उसके अंदर 46 और 47 स्टूडेंट्स मिलते हैं। So therefore we round off the number to estimate the figure और अमाउंट। तो हम वो नंबर्स को क्या कर दिया, राउंड ऑफ कर दिए 40 या 50 के बीच में। सो, तो एक्चुअल नंबर्स में बच्चे कितने थे, 46 या 47 थे। सो गाइस, हम सबसे पहले क्या है नियरेस्ट ऑफ 10 देखेंगे, उसके बाद नियरेस्ट ऑफ 100 देखेंगे। सो नियरेस्ट ऑफ 10 में क्या है, if we have 11 we say we have about 10। अगर हमारे पास 11 रुपीस है, अगर हमारे पास 11 रुपीस है तो हम उसको क्या कहते हैं, अगर कोई पूछे आपके पास कितने रुपीस है तो हम कहते हैं कि हमारे सिर्फ 10 रुपीस है बोल के हम कहते हैं। सो, इसी तरह अगर हमारे पास 17 रुपीस है, if we have 17 rupees we say we have about 20 rupees, तो हम क्या कहते हैं हमारे पास 20 रुपीस है। एक्चुअली हमारे पास रुपीस 17 है, लेकिन हम क्या उसे राउंड ऑफ करके हम क्या कह रहे हैं, 20 रुपीस कह रहे हैं। So for rounding off a number to the nearest 10 we look at the digit in the ones place. Nearest 10 में जब हम नंबर्स को राउंड ऑफ करते हैं तो हम वंस की प्लेस में जो डिजिट रहता उस नंबर को देख के हम क्या है नंबर को राउंड ऑफ करते हैं इन द पिक्चर। सो अब हम एक पिक्चर ले लेंगे जिसके अंदर क्या है हम देखेंगे। In the above picture if the digit in the ones place is between 1 and 5 the car goes back toward 0 as it is closer to 0. So अगर नंबर 0 और 5 के बीच में रहा, अगर 0 और 5 के बीच में अगर कार रहे तो कार क्या होती है हमारी डाउन की तरफ जाती है।
सो एग्जाम्पल की तौर में twelve is rounded off to ten. Twelve क्या है? राउंडेड ऑफ टेन। अगर हमारे पास ट्वेल्व रुपीस है, अगर कोई हमें पूछ ले कि आपके पास कितने पैसे हैं, तो हम क्या कहते हैं उसे, हमारे पास सिर्फ टेन रुपीस है बोलते हैं। सो, इसी तरह thirty three is rounded off to thirty. अगर हमारे पास थर्टी थ्री है तो हम उसको क्या है, थर्टी को राउंड ऑफ करते हैं। जब हम टेंस डिजिट्स में, टेंस में जब हम राउंड ऑफ करते हैं नियरेस्ट टेन में, तो हम क्या है वंस केस में देखते हैं। वंस केस में अगर जीरो से लेके फाइव के बीच में है तो हम वो नंबर को हटा के उधर क्या लगाते हैं, जीरो लगा देते हैं। जैसा कि ट्वेल्व है, ट्वेल्व की जगह पे वंस की जगह पे क्या है, टू है, हम क्या करें टू को हटा दिए और कितने पूछे तो हम टेन बोल दिए। इसी तरह थर्टी थ्री है, थर्टी थ्री में क्या हम अगर कितने पैसे हो गए पूछे तो हम क्या करें थर्टी थ्री के नंबर को थर्टी बोल दिए। इसी तरह seventy four is rounded off to seventy. जब हमारे पास सेवेंटी फोर है, अगर हमें कोई पूछे आपके पास कितने रुपीस है तो हम क्या बोलते हैं सर सेवेंटी रुपीस है। हम क्या है नियरेस्ट टेन को अपन में क्या है जब जीरो से लेके फोर के बीच में रहता तो हम जीरो हटा दे के ये नंबर हटा दे के वो प्लेस पे क्या रख देते हैं, वंस की प्लेस में सिर्फ जीरो लगा देते हैं। If the digit in ones place is less than five, put zero in the ones place and do not change the digit in tens place. So guys, अगर डिजिट है ना वंस की प्लेस में जीरो और फाइव के बीच में रहता तो हम क्या है जीरो उस नंबर को हटा देके सिर्फ जीरो लगा देते हैं और हम टेंस की प्लेस वैल्यू को कुछ भी नहीं करते, उसको जैसे का वैसे ही छोड़ देते हैं। जैसा कि हमने प्रीवियस थ्री एग्जाम्पल्स में देखा, ट्वेल्व को हम टेन बोल रहे हैं, टेंस की प्लेस में कुछ भी चेंज नहीं हो रहा, थर्टी थ्री को हम थर्टी बोल रहे हैं। सो वंस की प्लेस में हम थ्री को हटा के जीरो रख दिए, लेकिन थ्री जो हमारा टेंस की प्लेस का जो थ्री अपन उसे कुछ भी चेंज नहीं करे, उस वो जैसे का वैसा एज इट इज है। इसी तरह हम सेवेंटी फोर लिए, सेवेंटी फोर में हमारा जो वंस था उसको हम जीरो ले लिए, लेकिन सेवन के जो हमारा टेंस की प्लेस में जो सेवन है उसको हम कुछ भी नहीं करें। So guys, if the digit in the ones place is 5 or between 5 and 9, the car goes down towards 10 as it is closer to 10. अगर हमारा जो नंबर है कार जो अगर 5 या 5 और 9 के बीच में हमारा जो भी नंबर आता तो कार कहाँ जाती, डाउन की तरफ, आगे की तरफ चले जाती। सो एग्जाम्पल के तौर पे 16 is rounded off to 20. अगर हमारा नंबर वंस की जगह पे अगर 5 और 5 के आगे 9 के बीच में जो भी रहा तो हम उसे क्या है उसका एक नंबर बढ़ा देते हैं। हम क्या है वंस की प्लेस में जीरो लिख लेते हैं और टेंस की प्लेस में प्लस वन ऐड कर लेते हैं। जैसा कि सिक्सटीन है, सो सिक्सटीन की जगह पे हम सिक्स की जगह पे वंस की प्लेस पे जीरो ले ले, टेंस की प्लेस में हमारा वन था, हम उसकी जगह पे वन ऐड करके क्या कर दिया उसे ट्वेंटी कर दिया। इसी तरह नेक्स्ट एग्जाम्पल है हमारा thirty eight, thirty eight is rounded off to forty. So thirty eight की जगह पे हम सिर्फ क्या करें, thirty eight is nearest to forty, मतलब थर्टी एट क्या है फाइव और नाइन के बीच में, जो हमारा एट है वो फाइव और नाइन के बीच में है, तो हम क्या करेंगे एट को जीरो कर देंगे, थ्री को क्या करेंगे फोर कर देंगे, तो ये भी क्या होगा हमारा नियरेस्ट टू टेन हो गया। सो, उसके बाद हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है ninety seven, ninety seven is rounded off to hundred. Ninety seven जो है ये हंड्रेड को राउंडेड ऑफ है, नाइन्टी सेवन में जो सेवन है वंस की प्लेस पे ये फाइव और नाइन के बीच में है। सो गाइस हम क्या करेंगे इधर जीरो रख लेंगे और नाइन की जगह पे जो है हम उधर ऐड कर लेंगे वन, तो नाइन प्लस वन क्या होगा टेन। सो हम नाइन्टी सेवन को क्या है राउंडेड ऑफ करके क्या है हंड्रेड बोलते हैं।
If the digit in ones place is five or greater than five, put zero in the ones place and add one to the digit in tens place. अगर नंबर वंस के प्लेस में फाइव या ग्रेटर देन फाइव है, नाइन के बीच में है, तो हम क्या करते हैं, वो वंस की जगह पे जीरो डाल देते हैं और जो टेंस रहता, टेंस की वैल्यू जो भी रहती उसको हम प्लस वन ऐड करके नंबर को राउंड ऑफ करके बोल देते हैं। जैसा कि हमने ऊपर के तीन एग्जाम्पल में बोला, जैसा कि सिक्सटीन है, सिक्सटीन को हम ट्वेंटी बोल दिए, सिक्सटीन के वंस को हम जीरो डाल दिए और वंस के टेंस के प्लेस में जो हमारा वन था उसमें हम वन ऐड कर दिए, तो वो क्या हो गया, ट्वेंटी हो गया। सो, उसके बाद हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल था थर्टी एट। थर्टी एट में हमारा जो एट था, एट को जीरो ले लिए और जो हमारा टेंस के प्लेस में थ्री था उसमें वन ऐड कर लिया, तो वो क्या हो गया हमारा forty, nearest to forty. So guys, अब हम देखेंगे rounding off the nearest hundred. अब नियरेस्ट हंड्रेड को हम किस तरह rounding off करते हैं। If we have rupees one twenty one, we say we have about hundred. अगर हमारे पास वन हंड्रेड ट्वेंटी वन रुपीज़ है, तो अगर हमें कोई पूछ ले आपके पास कितने रुपीज़ है, तो हम क्या कहते हैं, सिर्फ हमारे पास हंड्रेड रुपीज़ है और क्या कहते हैं, क्योंकि हम यहाँ पे क्या है हंड्रेड में rounding off कर रहे हैं। So if we have rupees one ninety one, we say we have about rupees two hundred. अगर हमारे पास वन नाइन्टी वन रुपीज़ है तो हम उसे क्या कहते हैं, हमारे पास टू हंड्रेड रुपीज़ है बोल के हम उसे कहते हैं, अगर कोई हमें पूछ ले। For rounding off a number to the nearest hundred, we look at the digit in the tens place. Nearest hundred में हम नंबर को rounding off करने के लिए क्या है, हम टेंस के प्लेस में देखते हैं। वो नियरेस्ट टेन में हम rounding off करने के वास्ते क्या है, हम नंबर को वंस के प्लेस में देखते हैं। So in the above picture, if the digit in the tens place is between zero and five, the car goes back to the same hundred. अगर जीरो और फाइव के बीच में हमारा जो यहाँ पे क्या है हंड्रेड में नियरेस्ट कर रहे हैं हम, तो हंड्रेड में नियरेस्ट कर रहे हैं मतलब हम यहाँ पे क्या है टेंस की वैल्यू को देखते हैं। अगर टेंस की प्लेस में अगर वैल्यू जीरो और फाइव के बीच में रहे या उसके बिलो रहे, नियरेस्ट टू हंड्रेड हो जाता। सो एग्जाम्पल के तौर पे देख लेंगे हम, one thirteen is rounded off to hundred. So यहाँ पे हमारा जो टेंस में जो वन थर्टीन में टेंस में जो नंबर है वो वन है। सो वन थर्टीन, सो ये भी क्या है नियरेस्ट टू हंड्रेड है। इसी तरह टू फोर्टी सिक्स, सो हमारा इसमें जो टेंस में जो नंबर है वो फोर है। तो अगर कोई हमें पूछ ले कितने पैसे है आपके पास, तो हम क्या कहते हैं टू हंड्रेड। सो क्योंकि हम यहाँ पे rounding off टू हंड्रेड कह रहे हैं, सो हमारा जो फोर है वो लेस देन फाइव है। If the digit in tens place is less than five, put zero in the tens and ones place and keep hundred place as it is. अगर हमारा नंबर टेंस के प्लेस में अगर जीरो और फाइव के बीच में रहा तो हम क्या करते हैं, वंस और टेंस के प्लेस में जीरो लिख लेते हैं और जो हंड्रेड की जो place value है उसको एज इट इज लिख लेते हैं, उसमें कुछ भी चेंजेस नहीं आता। If the digit in tens place is five और between five and ten, the car goes down towards the higher hundred. So अगर हमारा टेंस की प्लेस में अगर नंबर फाइव है या फिर फाइव के अबव है, नाइन के बीच में और फाइव के बीच में है, तो हमारी कार जो है वो आगे की तरफ बढ़ जाती है। एग्जाम्पल के तौर पे 156 is rounded off to 200। यहाँ पे क्या है, 5 और 9 के बीच में जो भी नंबर है वो क्या है, 200 के करीब चले गई हमारी। जैसा कि 156 है, 156 is rounded off to 200। अब नेक्स्ट एग्जांपल 387, 387 is rounded off to 400, क्योंकि हमारा 8 जो है 5 और 9 के बीच में का है। सो 8 को हम क्या है इसके अंदर एक नंबर को ऐड कर ले रहे हैं और वंस और टेंस को जीरो कर ले रहे हैं। 100 की जगह पे क्या कर रहे हैं हम सिर्फ 1 नंबर को ऐड कर ले रहे हैं। जैसा कि हमारा यहाँ पे 100 की प्लेस में 3 था, हम 3 की जगह पे सिर्फ 1 ऐड कर लिया, 3 प्लस 1 4। सो ये क्या हो गया हमारा 400। If the digit in the tens place is 5 और greater than 5, add 1 to the 100 place and put zeros in the tens and ones place. अगर डिजिट में 5 और ग्रेटर देन 5 रहा टेंस की प्लेस में, तो हम क्या करते हैं, वंस और टेंस की प्लेस को 0 ले लेते हैं और जो 100 की प्लेस में जो वैल्यू है उसको हम सिर्फ 1 ऐड कर लेते हैं। उसके बाद हमारा जो नंबर आता है 1 ऐड करने के बाद हम उसे एज इट इज कह देते हैं। जैसा कि हमारे अबव एग्जाम्पल में 387 था, हमने क्या किया इधर सिर्फ 8 क्या है हमारा टेंस के प्लेस में, ये 5 और 9 के बीच का नंबर है। तो ये क्या है, ग्रेटर नंबर है 5 से। सो हमने क्या किया, वंस और टेंस की प्लेस में 0 ले लिया और हंड्रेड के प्लेस में सिर्फ 1 ऐड कर लिया, तो हमें क्या आ गया, ये 400 होगा। सो गाइस ये था हमारा rounding off number. इसी तरह हम हर नंबर को करते हैं। अगर हम 1000 की place value, अगर हम 1000 में rounding off कर रहे हैं तो हम थाउजेंड्स में क्या देखते हैं, सिर्फ 100 की place value को देखते हैं। अगर 100 की place value में अगर अबव रहा, क्या अगर अबव रहा 5 के, तो हम क्या करते हैं, 1000 में एक नंबर ऐड कर देते हैं 1000 के प्लेस में, और 100 और टेंस और वंस को हम 0 ले लेते हैं। इसी तरह हम बाकी के नंबर को भी करते हैं। सो गाइस मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.